तो दोस्तों आज की इस मूवी में आप देखोगे एक ऐसे हवसी लौंडे को आ, सिर्फ़ लौंडे को ही क्यों बोले यहाँ पर लड़की भी कम नहीं थी। एक्चुअल में ये दोनों होते तो step-sister और ब्रदर हैं परंतु ये इतने सालों के बाद मिलते हैं और कभी भी एक दूसरे को देखा नहीं होता है। तो भाई साहब देखते ही इनके अरमान जाग उठते हैं जिसके बाद ये लोग क्या क्या कैसे कैसे कहाँ कहाँ और किस किस पोजीशन में करते हैं ये सब आप आज की इस मूवी में देखने वाले हो। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम मूवी का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। पर मूवी स्टार्ट करने से पहले ही आपको बता दूँ कि मूवी थोड़ी सी सेंसिटिव है। हो सकता है कि तुम्हारा दिल, दिमाग, गुर्दा, फेफड़ा या फिर गुप्तांग इस मूवी को ना झेल पाए तो मेरे भाई इस मूवी को यहीं पर स्किप कर देना। वैसे इतना ज़्यादा सोचने वाली कोई बात है नहीं। किसी राइटर के दिमाग में यह बात आई होगी तो किसी डायरेक्टर ने इसे डायरेक्ट कर दिया होगा तो किसी बंदे को ये मूवी पसंद आ गई होगी तो उसने मुझे सजेस्ट कर दिया होगा तो मैंने इसे एक्सप्लेन कर दिया। तो बस इसे एंटरटेनमेंट पर्पज के लिए ही लेना। खैर, मूवी का नाम है ड्रिफ्टर और ये रिलीज़ हुई थी ईयर 2011 में। इसे डाउनलोड कैसे करना है, ये मैं आपको थोड़ा सा आगे बताऊँगा। तो मूवी स्टार्ट होती है और यहाँ पर हम एक सन और उसके फादर को देखते हैं। दोस्तों, हम आपको पहले ही क्लियर कर दें ताकि आगे कोई कंफ्यूजन ना हो। तो ये जो अंकल जी हैं, ये भैया जी इतना भरे हुए हैं कि कुछ सालों पहले जब इनकी न्यू न्यू शादी हुई थी तो उसके कुछ सालों के बाद इन्होंने एक और कन्या से शादी कर ली थी, क्योंकि जो पहले वाली वाइफ थी, उसे ठोक ठोक करके ये परेशान हो गए थे और इन्हें अपना टेस्ट बदलना था, जिस वजह से इन्होंने अपनी पुरानी खिचड़ी से डाइवोर्स ले लिया और नई बिरयानी से शादी कर ली। लेकिन इन्हें यहाँ पर अपनी पुरानी ही खिचड़ी से एक बेटा हुआ था, जो कि है मैटी, और वो उनके सामने बैठा हुआ है। यहाँ पर ये बंदा अपने फादर से बहुत ज़्यादा नफरत करता है, इवन वो उनके घर में तक नहीं रहता है। यहाँ पर उसके फादर उससे काफ़ी इंसिस्ट करते हैं और अभी भी कर ही रहे हैं कि उस बात को इतने साल हो गए हैं, अब तो तुम हमारे साथ रह सकते हो, जबकि तुम्हारी मॉम तो अब इस दुनिया में ही नहीं रही। और यहाँ पर तुम्हारे पास एक स्टेप मॉम भी मिलेगी और तुम्हें एक step-sister भी मिलेगी। लेकिन मैटी जो कि अपने फादर से इतनी नफरत करता है तो वो उनके घर में नहीं रहना चाहता। और यहाँ से उठकर वो सीधा अपने घर में जाता है। घर पहुँच करके उसे वहाँ पर एक लड़की दिखाई दी। अब भैया जी ये बिल्कुल कंफ्यूज हो गया, क्योंकि हिलाने वाला बंदा अब उसके घर में लड़की कैसे आ सकती है, जिस पर वो उस लड़की से पूछता है कि आप कौन, जिस पर वो बताती है कि वो उसकी स्टेप मॉम की असिस्टेंट है और यहाँ पर वो कुछ सामान शिफ्ट करने के लिए आई है, क्योंकि उसकी स्टेप मॉम उसके लिए उसकी बहन को यहाँ पर भेज रही है, ताकि इन दोनों भाइयों बहनों के बीच थोड़ा सा बॉन्ड बन सके। अब ये बात मैटी को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है तो वो अपने डैड से इस बात की शिकायत करता है, पर वो उसकी बात को रिफ्यूज करते हुए उससे ये बोलते हैं कि तुम अपनी बहन का ध्यान रखना। एक्चुअल में उसके डैड भी यही चाहते थे कि इन दोनों में थोड़ा सा बॉन्ड बन जाए ताकि मैटी उनके साथ रहने लग जाए। तो मैटी उस शाम तो अपने फ्रेंड के साथ रहता है, पर जब वो घर पर वापस आता है तो वो देखता है घर का पूरा सामान बिखरा हुआ पड़ा है। जब वो जाकर के अपने घर को अच्छे से एग्जामिन करता है तो वहाँ पर उसे आधी नंगी पुंगी एक लड़की दिखती है, जो कि उसकी बहन थी। अब भाई साहब मैटी कभी भी उससे आज से पहले मिला नहीं था और ना ही उसने कभी देखा था, ना ही कभी उससे कोई बात की थी, तो उससे कोई बहन वाली फीलिंग नहीं आती और यहाँ पर वो उसकी तरफ़ थोड़ा सा अट्रैक्ट हो जाता है। पर अगले ही पल वो खुद पर कंट्रोल रखते हुए अपने रूम में ही हिलाकर सो जाता है, जिसके अगली सुबह हम देखते हैं कि वो जल्दी उठ करके ब्रेकफास्ट करता है और जैसे ही उसे रियलाइज़ होता है कि वो कन्या जाग गई है, वो जल्दी से वहाँ से भाग जाता है। एक्चुअल में वो उसके साथ कुछ भी बात नहीं करना चाहता था। खैर, बेलिंडा को अभी तक ये बात समझ में नहीं आई है तो वो मैटी को वापस कॉल करती है कि तुम इतनी जल्दी जल्दी में कहाँ निकल गए, जिस पर वो कहता है कि मुझे ऑफ़िस जाना है और आज जल्दी बुलाया गया था, इस वजह से मैं जल्दी निकल गया। जिसके बाद उसी शाम को हम देखते हैं कि एक बार फिर से मैटी अपने एक फ्रेंड के साथ एक क्लब में जाता है और यहाँ पर मैटी का जो छोटा मैटी था, वो एक लड़की को देख करके सलामी देने लग जाता है, जिस पर मैटी डिसाइड करता है कि वो अपने हैंडपंप को उसकी ही झील का पानी पिलाएगा और इस चीज़ का जुगाड़ करने के लिए वो उसके पास चला भी जाता है। हालाँकि उसका फ्रेंड उसे बोलता है कि भाई साहब, ये पूरे क्लब की सबसे तगड़ी झील वाली लड़की है, लेकिन मैटी को गहरी से गहरी झील से भी पानी निकालना आता था। ये चीज़ हम तब देख पाते हैं जब वो क्लब से वापस आते समय अपने फ्रेंड को उसी लड़की का नंबर दिखाता है और बताता है कि उस लड़की का नाम मेलिस्टा है, जिसके बाद हम देखते हैं कि वो घर पर नहीं जाता क्योंकि वो अभी भी वेलेंडा से नहीं मिलना चाहता था। तो वो पूरी रात एक रेस्टोरेंट में गुजारता है और अगली सुबह सीधा जाता है अपने डैड से मिलने के लिए। तो यहाँ पर उसके डैड उसे क्लियर करते हुए कहते हैं कि बेटा तुम गलत मत समझना, पर तुम्हारी जो मॉम थी वो मुझे सच में देती नहीं थी, इस वजह से मुझे तुम्हारी दूसरी मॉम से शादी करनी पड़ी। और इसके साथ साथ वो उसे थोड़ी और चूरन गोली दे करके बात सलटा देते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं शाम को उसे बेलेंडा का कॉल आता है, जो कि उससे बताती है कि उसके घर में एक भसड़ फैल गई है, तो जल्दी से वो घर पर आए। जिसके बाद भागते भागते मैटी घर पर पहुँचता है और यहाँ पर वो देखता है कि बेलिंडा ने पूरे घर में पानी फैला रखा है, जिस पर वो बताती है कि पता नहीं उसकी वॉशिंग मशीन को क्या हो गया कि उसने पूरे घर में पानी ही पानी कर दिया। जिसके बाद ये लोग किसी तरह से पूरे घर को साफ़ करते हैं, इस बीच बात वगैरह करते हैं और एक दूसरे को थोड़ा बहुत जान जाते हैं। खैर, इसके बाद ये दोनों साथ में बैठ करके टीवी वगैरह देखते हैं और बेलिंडा उससे काफ़ी कुछ बातें करती है और यहीं पर वो बातों ही बातों में उससे बताती है कि हम सभी फैमिली मेंबर्स को मिलकर के कल डिनर पर चलना चाहिए, जिस पर मैटी साफ़ साफ़ उसे मना कर देता है। और कुछ देर के बाद ये लोग सोने भी चले जाते हैं, पर मैटी को रात में नींद नहीं आ रही थी, जिस वजह से वो रात में बेलिंडा के पास जाता है उससे कुछ बातें करने के लिए। पर वो देखता है कि बेलिंडा तो बिना कपड़ों के ही सो रही है, जिसे देख करके एक बार फिर से उसके अंदर का शक्ति कपूर जाग जाता है, पर एक बार फिर से वो अपने शक्ति कपूर को सुला करके शाहिद कपूर को ऊपर ले आता है। खैर, इसके अगले दिन जब वो अपने ऑफ़िस के लिए निकल रहा था, तभी उसे बेलिंडा का बॉयफ्रेंड मिलता है। तो वो उसे मना कर देता है कि वो बेलिंडा के पास ना जाए, लेकिन वो उसकी बात ना मान करके अंदर पहुँच जाता है। अब भाई सब हम देख पाते हैं कि मैटी ऐसा इसलिए कर रहा है क्योंकि कहीं ना कहीं वो बेलिंडा से अट्रैक्ट हो गया था, जिस पर वो ऑफ़िस न जा करके उनके बीच ही बैठ जाता है ताकि वो उनकी नज़र रख सके। जिसके कुछ देर के बाद वो बेलिंडा से बोलता है कि चलो हम सभी लोग फैमिली वाला डिनर करने चलते हैं, जिस पर बेलिंडा उससे मना कर देती है, क्योंकि दोस्तों अब उसका यहाँ पर मन लग रहा था। लेकिन मैटी तो जानबूझ करके उसे ले जाना चाहता था, जिसके बाद बेलिंडा नहीं मानती तो गुस्से में मैटी अकेले ही डिनर पर चला जाता है, जहाँ पर हम देखते हैं कि उसके डैड भी नहीं आते, बस उसकी स्टेप मॉम ही आती है, जो कि एक बार फिर से उसके सामने ज्ञान की खुदाई करने लग जाती है कि बाबू अब ये सब कुछ छोड़ दो, साथ में रहने लगते हैं वगैरह वगैरह। जिसके बाद वो घर पर वापस लौट आता है और हम देखते हैं साथ में दोनों एक बार फिर से टीवी देखते हैं और इस बार बेलिंडा उसकी ही गोद में सो जाती है। अब उसे अपने पास ऐसा सोता देख करके मैटी के सोए हुए अरमान जाग जाते हैं, जिसके बाद वो कुछ करता है, इससे पहले ही खुद को मनाकर घर से बाहर चला जाता है और पूरी रात बाहर काटने के बाद अपने ऑफ़िस जाता है तो ऑफ़िस में उसका मन नहीं लगता। तो वो डिसाइड करता है कि अब जब छोटे मियाँ की नींद टूट ही गई है तो उसे झील का पानी तो पिलाना ही पड़ेगा, जिसके बाद वो उसके झील का पानी का जुगाड़ करने के लिए सीधा मेलिस्टा के पास जाता है। यहाँ पर मेलिस्टा भी उसका वेलकम करती है, जिसके बाद पहले तो वो उसे ड्रिंक पिलाती है और उसके बाद न जाने कहाँ कहाँ से और क्या क्या पिलाती है। और इनका ये तगड़ा वाला बेलन कार्यक्रम पूरी रात चलता है, जिसके अगली सुबह हम देखते हैं कि मेलिस्टा अपना खा पी करके चद्दर वगैरह पोछ करके वहाँ से चलती बनती है। खैर, मेलिस्टा का कार्यक्रम तो पूरा हो चुका था, लेकिन हम देख पाते हैं कि मैटी अभी भी कहीं ना कहीं प्यासा रह गया था और उसे झील का पानी और भी ज़्यादा चाहिए था, जिस पर वो रियलाइज़ करता है कि उसका हैंडपम्प सिर्फ़ बेलिंडा के ही झील का पानी पिएगा। और यही रीजन है कि उसने मेलिस्टा के झील का पानी पिया भी, पर उसकी प्यास नहीं बुझी। जिसके बाद वो घर पर जाता है तो यहाँ पर हम भी नोटिस करते हैं कि बेलिंडा जो कि उससे एक दिन और पूरी पूरी एक रात नहीं मिली थी तो उसकी प्यासें भी अब बढ़ गई थी। जिसके बाद ये दोनों स्टार्ट तो बातों से करते हैं, परंतु खत्म पता नहीं कहाँ कहाँ से करते हैं। और उनका ये जो तगड़ा वाला गपा गप है, ये पूरी रात चलता है। जिसके अगली सुबह जब वो सोकर उठता है तो उसे एक लेटर मिलता है। आ आ, ये मत सोचो, हर मूवी की तरह इसमें भी कन्या छोड़ के चली जाएगी। नहीं नहीं, अभी तो देना उसने स्टार्ट ही किया है। खैर, उस नोट में लिखा होता है कि मैं मॉम डैड की शादी में जा रही हूँ, जल्दी से तुम भी शादी में आ जाओ। जिसके बाद हम देखते हैं कि मैटी जल्दी से तैयार होकर के शादी में आता है और यहाँ पर वो बेलिंडा से पिछली रात के लिए सॉरी बोलता है, जिस पर बेलिंडा बोलती है, क्यों, क्या हुआ, अच्छे से नहीं कर पाए थे क्या? और उनकी इन बातों से हमें समझ में आता है कि अभी तो बाबू सिर्फ़ शुरुआत है। इसके बाद तो ये लोग देख खुदाई देख खुदाई देख खुदाई आतंक ही मचा देंगे। खैर फाइनली यहाँ पर उसके मॉम डैड की शादी भी हो जाती है और ये सभी लोग साथ में रहना स्टार्ट कर देते हैं और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। मूवी आपको कैसी लगी है हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और हाँ ऐसी ही और भी ज़्यादा तगड़ी तगड़ी मूवीज़ के लिए हमारे इस चैनल के साथ साथ सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मेरी फ्रेंड के चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वो भी आपके लिए ऐसी ही तगड़ी तगड़ी मूवीज़ एक्सप्लेन कर रही है। मुझसे बात वगैरह करना चाहते हो या मुझे देखना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मैसेज कर लेना। मेरी इंस्टा आईडी तुम्हें स्क्रीन पर दिख रही है, यूज़र नेम है आपका शिवाय और लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आज के लिए बस इतना ही, thank you, bye bye. Uh uh movie download कैसे करना है ये तो बताना भूल ही गए। डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहाँ पर मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया होगा, उसे ज्वाइन कर लो और वहाँ पर आपको सभी मूवीज के लिंक प्रोवाइड कर दिए जाते हैं और लिंक वो भी ऐसे कि बस आप एक क्लिक करके ही पूरी की पूरी मूवी डाउनलोड कर पाओगे। तो आज के लिए बस इतना ही, thank you, bye bye, signing off.